दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज़ क्लिक के कार्यक्रम NewsManthan के साथ मैं Urmilesh. दोस्तों आज हम एक ऐसे विषय पर बात करेंगे जो देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, शासन, प्रशासन, समाज, जनता सबके लिए, लेकिन जिस पर ऐसा लगता है कि सरकार की तरफ से जो स्टैंड लिया गया है, जो फैसला किया गया है, वो खुल करके पब्लिकली सबके सामने सार्वजनिक उसको नहीं किया जा रहा है। लेकिन जो खबर आ रही है और वो खबर राष्ट्रीय जनगणना को लेकर है कि भारत की जो जनगणना 2021 में हो जानी चाहिए थी वह 2022 में भी नहीं हो पाई और 2023 में कराने का जो टारगेट फिक्स किया था भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त के कार्यालय ने, अब वह भी होती नजर नहीं आ रही है। और अगर लेटेस्ट खबर जो जनगणना आयुक्त के कार्यालय से मिल रहे संकेतों के आधार पर मीडिया में आ रही है, उसके मुतल्लिक राष्ट्रीय जनगणना 2024 से पहले अब नहीं हो पाएगी। 2024 क्यों दोस्तों? 2024 में देश का पार्लियामेंट्री इलेक्शन है, लोकसभा के चुनाव हैं। इसका मतलब यह है कि कोरोना से मुक्त हो जाने के बाद जब सभी गतिविधियां शासन प्रशासन की नॉर्मल ढंग से चल रही हैं और कोरोना की केसेज बहुत कम हैं, इसके बावजूद सरकार राष्ट्रीय जनगणना से क्यों, क्यों बच रही है, एक बड़ा प्रश्न है। राष्ट्रीय जो जनगणना के आयुक्त हैं, भारत के जो रजिस्ट्रार जनरल हैं, उनके कार्यालय से जो संकेत मिल रहे हैं वो टेक्निकल हैं। वो बताया जा रहा है कि ये तकनीकी कमी है, ये दिक्कत है, ये काम पूरा नहीं हो पा रहा है, इसलिए जनगणना जो है 2023 में भी संभव नहीं हो पाएगी और 2024 में कराने का तो प्रश्न ही नहीं उठता क्योंकि उस साल चुनाव है। तो दोस्तों 2024 के पूर्वार्ध में जो चुनाव है उसके मुतल्लिक अब राष्ट्रीय जनगणना नहीं हो पाएगी, ये लगभग तय हो चुका है। किसी दिन भारत सरकार के गृह मंत्री या स्वयं जनगणना आयुक्त जो हैं देश के, वो किसी दिन इसको फॉर्मली औपचारिक तौर पर इसका ऐलान कर देंगे, लेकिन अनौपचारिक तौर पर यह बिल्कुल बात सामने आ चुकी है कि जनगणना नहीं हो पाएगी 2024 से पहले। तकनीकी कारण जो बताए गए हैं दोस्त, दोस्तों वो अपनी जगह है, लेकिन क्या इसके पीछे कोई राजनीतिक कारण भी है? हमने इस बारे में काफी खोजबीन करने की कोशिश की, लोगों से बातचीत की, यहां तक कि सत्ताधारी दल के जो विधायक, नेता, मंत्री, इस तरह के जो लोग हैं उनसे भी मैंने कोशिश की कि कुछ तो पता चले। तो जो सत्ता प्रतिष्ठान से जो खबरें आ रही हैं उसके अंदर के जो भरोसेमंद सूत्र बता रहे हैं कि शायद एक बड़ा कारण यह भी है कि कुछ प्रदेशों में जाति आधारित यानी जातिवार जनगणना का काम शुरू हुआ है और उसमें सबसे आगे राज्य जो है वो बिहार है। वैसे तो महाराष्ट्र और उड़ीसा भी जातिवार जनगणना कराने के का पक्ष ले चुके हैं, लेकिन तब तक महाराष्ट्र में सरकार बदल गई। हो सकता है कि इन राज्यों में भी बाद में इस तरह का फैसला लिया जाए, लेकिन बिहार सरकार ने दोस्तों, जब मैं आपसे बात कर रहा हूं 7 जनवरी को, तो 7 जनवरी से बिहार सरकार ने अपने स्तर पर जनगणना का एक कार्यक्रम शुरू कर दिया। यानी ऐलान नहीं किया, एग्जीक्यूट, उसको अमली जामा पहना दिया। आज से वहां बिहार में जाति आधारित जनगणना का काम शुरू हो चुका है। 21 जनवरी तक ये चलेगा। पहला चरण ये होगा। इस पहले चरण में जो घर हैं, जो हाउसेज हैं, उनकी गणना पहले की जाएगी। स्वयं मुख्यमंत्री Nitish Kumar ये बात बता चुके हैं, कल उन्होंने पत्रकारों से बातचीत में कहा। और इसके अलावा दूसरा जो चरण शुरू होगा वो 21 जनवरी तक जो प्रथम चरण चलेगा, उसके बाद 1 अप्रैल से 30 अप्रैल के बीच में जनसंख्या की गिनती कराई जाएगी। और ये जो जनसंख्या है वो सामाजिक आर्थिक तो होंगे ही, जाति आधारित भी होंगे, जातिवार भी होंगे। पहली बार इस जनगणना से पता चलेगा 1931 के बाद, 1931 के बाद, कि बिहार नामक राज्य में अलग-अलग जातियों की वास्तविक संख्या क्या है। अभी तक एससी एसटी आदि की केवल गणना की जाती रही है, लेकिन जो जनरल कास्ट हैं, जो ओबीसी है, इनकी गणना नहीं की जाती रही है। लेकिन इस बार इन जातियों की भी वास्तविक संख्या पता चलेगी। लेकिन ये काम सिर्फ बिहार में हो रहा है, ये पूरे देश में इसकी पुरजोर मांग रही है, पुरजोर मांग रही है और आज से नहीं रही है, बीसियों साल से रही है। लेकिन हर सरकार ने मान करके भी इसको नहीं माना, मानकर नहीं माना। मैं क्यों कह रहा हूं? क्योंकि 2011 की जनगणना जब होनी थी तो 2008 से लेकर 2010 के बीच में अनेक बार अनेक बार यूपीए सरकार ने यह वायदा किया, अनौपचारिक मंचों पर और औपचारिक मंचों पर भी, लोकसभा में भी बाकायदा उस समय के वित्त मंत्री प्रणब मुखर्जी ने अनाउंस किया कि 2011 की जनगणना में जातियों की भी गणना की जाएगी। जाति आधारित जनगणना का जो परफॉर्मा है वह भी इंट्रोड्यूस कर दिया जाएगा। जो फॉर्मेट बनाया गया था, जो एक रूपरेखा बनाई गई थी, उसको उन्होंने एक्सेप्ट किया। और शरद यादव उस वक्त एनडीए में थे और एनडीए की तरफ से उन्होंने बल्कि अपने अपनी व्यक्तिगत एक सलाह दी थी कि इस तरह का फॉर्मेट रखा जाना चाहिए। उस जनगणना के जो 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 जनगणना कार्यालय से जो कागज इशू किया जाएगा, जो दस्तावेज इशू किया जाएगा, उस पर प्रणब मुखर्जी साहब ने सहमति जाहिर कर दी। ये सब चला गया रिकॉर्ड पे, लोकसभा के रिकॉर्ड में यह है। लेकिन जब 2011 में जनगणना हुई तो उसमें जातिवार जनगणना नहीं की गई, नहीं की गई। और अल्टीमेटली बाद में एक सर्वे कराया गया सामाजिक आर्थिक आधार पर और उसमें जातियों की भी गणना कराने का दावा किया गया। यह ग्रामीण विकास मंत्रालय के तत्वाधान में अलग-अलग एनजीओ, अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग संस्थाओं के सहयोग से कराया गया। आज तक उसका भी आंकड़ा नहीं आया। लेकिन वह जो सर्वे था वह भारत के रजिस्ट्रार जनरल और जनगणना आयुक्त के कार्यालय से नहीं था, इसलिए उसको जनगणना का आधिकारिक दस्तावेज नहीं माना जा सकता, न तो कानूनी तौर पे और न तो प्रशासनिक तौर पे। लेकिन वो डॉक्यूमेंट भी बाहर नहीं लाया गया और मोदी सरकार की के कार्यकाल में भी वो पब्लिक नहीं हुआ, जिसका दावा किया गया था कि वो जल्द ही पब्लिक किया जाएगा। तो ये कुछ पहलू हैं जो जनगणना के बारे में दोस्तों। लेकिन अब माहौल काफी बदल चुका, बदल ये चुका है कि आधिकारिक तौर पर इस देश में कोई भी ऐसी पॉलिटिकल पार्टी नहीं है भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर जो राष्ट्रीय जनगणना में जातियों की गिनती कराने के प्रस्ताव के विरुद्ध हो। कोई पार्टी नहीं। Congress पार्टी ने भी ये कह दिया कि वो जातिवार जनगणना के पक्ष में है। जैसे घरों की गिनती होती है, संख्या की गिनती होती है, सामाजिक आर्थिक डेटा निकाले जाते हैं, ठीक उसी उसी तरह से काउंटिंग ऑफ कास्ट भी हो, एससी एसटी के अलावा भी अन्य जातियों की भी गणना हो। इस पर Congress ने भी अपना स्टैंड क्लियर कर, कर दिया, जो पहले काफी जटिल था, काफी कंफ्यूजिंग था, कभी वो कुछ कहती थी, कभी करती कुछ थी। लेकिन इस बार उन्होंने कहा कि वो बिल्कुल इस पक्ष में है कि जाति आधारित जनगणना कराई जाए। और Rahul Gandhi ने तो बाकायदा अक्टूबर महीने में, इसी अक्टूबर महीने में भारत जोड़ो यात्रा के दरमियान जब वो तेलंगाना में थे, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में की ये घोषणा कि जातिवार जनगणना के पक्ष में है Congress पार्टी और वो निजी तौर पे भी इसके पक्ष में है। दोस्तों, ये भी मैं बता दूं कि भारत की दोनों प्रमुख जो कम्युनिस्ट पार्टियां हैं, बल्कि तीनों कम्युनिस्ट पार्टी कह सकते हैं, सीपीआई, सीपीआईएम और सीपीआईएमएल लिबरेशन, ये तीनों पार्टियों ने भी अपना स्टैंड क्लियर कर रखा है कि वो जातिवार जनगणना के पक्ष में हैं और इन्होंने बाकायदे बयान दिए हैं आधिकारिक स्तर पर। इसके अलावा आरजेडी, एसपी, बीएसपी जितने और दल हैं वो पहले से ही इसकी पुरजोर मांग करते रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बाधा आरएसएस रहा है। सबसे बड़ी बाधा आरएसएस रहा है क्योंकि आरएसएस एक पार्टी भले नहीं है, लेकिन इस देश की सत्ताधारी पार्टी का वो नीति निर्देशक है, वो एक तरह से उसके, उसका सिद्धांतकार है। और आरएसएस हरगिज नहीं चाहता कि जातिवार जनगणना हो, और ये उसकी जो आइडियोलॉजिकल पोजीशन है वो BJP के नीति निर्धारण में भी रिफ्लेक्ट होती रही है। सन 2018 में उस समय के गृह मंत्री Rajnath Singh ने डिक्लेयर किया था कि अगली बार यानी 2021 में जब भारत, भारत की राष्ट्रीय जनगणना होगी तो हर हालत में जातिवार जनगणना होगी, हर जातियों की गिनती अलग से कराई जाएगी। लेकिन कुछ ही दिन के बाद, कुछ ही समय के बाद सरकार पलट गई और लोकसभा में और बाहर भी अलग-अलग जगहों पर, राज्यसभा में, हर जगह अनाउंस कर दिया गया कि सरकार जाति आधारित जनगणना के पक्ष में नहीं है। जब ये अनाउंसमेंट हो गया तो जो रिएक्शन आने लगे, और ये रिएक्शन केवल बाहर से नहीं, भारतीय जनता पार्टी के अंदर से भी, उनके जो नेता हैं, सांसद हैं, विधायक हैं, मंत्री हैं, वो कहने लगे कि इससे हमारे पार्टी के राजनीतिक जो हित हैं, इंटरेस्ट हैं, वो प्रभावित होने जा रहे हैं चुनाव में। लोग नाराज हैं और खासकर पिछड़ी जातियों के लोग बुरी तरह नाराज हैं, जिनके वोटों के आधार पर कई राज्यों में भारतीय जनता पार्टी को सत्ता मिली है और लोकसभा के चुनाव में भी जिनका एक महत्वपूर्ण किरदार है। तो ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी को जब ये फीडबैक मिला है कि जातिवार जनगणना न कराने के उसके अड़ियल रवैये के कारण ओबीसी में एक बड़ी बगावत हो सकती है उसके खिलाफ, तो समझा यह जा रहा है कि फिलहाल, फिलहाल उससे बचने के लिए, और चूँकि दोस्तों, चूँकि एक ऐसी घटना हो रही है कि एक राज्य बिहार जातिवार जनगणना न कराने के केंद्र के अड़ियल रवैये से नाखुश होकर स्वयं अपने आधार पर, राज्य के आधार पर जनगणना कराने का फैसला कर चुका है, करा रहा है। उस पर 500 करोड़ रुपए की बाकायदे रकम भी निर्धारित कर दी गई है खर्चे के लिए। और ऐसी स्थिति में जो बिहार का जनगणना का एक मॉडल है, भले ही वो राष्ट्रीय आयुक्त जो जनगणना के हैं उनके कार्यालय से नहीं हो रहा है, माना जाएगा कि वो उस तरह से आधिकारिक जनगणना नहीं है, लेकिन जो डेटा आएगा, जो आंकड़े आएँगे, वो बेहद महत्वपूर्ण होंगे। शासकीय काम में भी और वैधानिक स्तर पर भी उनको मानना पड़ेगा, क्योंकि राष्ट्रीय जनगणना के न होने की स्थिति में अगर कोई राज्य सरकार इस तरह का, इस तरह की गणना करा रही है तो उसको आप सिरे से खारिज नहीं कर सकते, सिर्फ इस आधार पर कि ये रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया और, और, और राष्ट्रीय जो आयुक्त जनगणना के हैं उनके कार्यालय से नहीं हुआ है। इस आधार पर आप पूरी तरह खारिज नहीं कर सकेंगे। तो जो बिहार का ये मॉडल है, बिहार का जो एक जनगणना का ये जो फॉर्मेट सामने आया है, एक जो, एक जो प्रारूप सामने आया है, शायद शायद इसके खौफ में आकर भारतीय जनता पार्टी की मौजूदा केंद्र सरकार जो है उसने ये सोचा होगा, ये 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 आमतौर पे माना जा रहा है कि यह भी एक राजनीतिक कारण है जनगणना को डिफर करने का, उसको उसको फिलहाल न कराने का, कि अगले चुनाव में ओबीसी की तरफ से जो एक तीखी प्रतिक्रिया आ सकती थी या आनी थी अवश्यंभावी, उससे अभी निपट लिया जाए और इस जनगणना नाम की झंझट को ही फिलहाल टाल दिया जाए 2024 के चुनाव तक। तो 2024 के चुनाव तक जनगणना को टालने का जो फैसला है, निश्चित रूप से इसमें झंझट से, यानी चुनावी झंझट, चुनाव के दौरान ओबीसी और अन्य जातियों की तरफ से, अन्य समुदायों की तरफ से तीखी प्रतिक्रिया जो हो सकती थी भारतीय जनता पार्टी की सरकार के खिलाफ, उसको अवॉइड करने, उससे बचने की शायद ये एक महत्वपूर्ण कोशिश है। क्यों? क्योंकि बिहार में जनगणना कराई जा रही है, जिसे Nitish Kumar और Tejashwi Yadav अलग अलग गठबंधनों में जब थे, यानी जब वो महागठबंधन में थे और जब Nitish Kumar BJP के साथ थे, तब भी तब भी दोनों नेता जातिवार जनगणना के पक्ष में थे और इसके लिए केंद्र से लेकर राज्य तक Nitish Kumar की पार्टी BJP पर दबाव बना रही थी। लेकिन जब महागठबंधन में दोनों अब हैं, दोनों एक साथ हैं, तो नीतीश और तेजस्वी की सरकार ने इसको ऐलान कर दिया है और एग्जीक्यूट अब किया जा रहा है ये पूरा का पूरा कार्यक्रम। तो दोस्तों, इस देश में आ, बहुत सारे जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, बहुत सारे जो जनगणना के मामलों के वैधानिक पक्षों को जानने वाले लोग हैं, वे भी मानते हैं। और ऐसे लोगों में मैं बताऊं कि जो पूर्व निदेशक हैं नेशनल जुडिशियल एकेडमी के, जाने माने न्यायविद हैं प्रोफेसर जी मोहन गोपाल, उनका भी मानना है कि इस तरह के डेटा, इस तरह के आंकड़े की ज़रूरत है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता। लेकिन भारतीय जनता पार्टी की अगुवाई वाली केंद्र की सरकार जो है, इससे नहीं चाहती जाति जातिवार जनगणना, क्योंकि आरएसएस नहीं चाहता, क्योंकि इसके दूसरे इम्प्लीकेशंस जो हैं वो उससे बचना चाहते हैं। और यही कारण है कि फिलहाल 2024 तक जनगणना के एजेंडे से, जनगणना के बहुत महत्वपूर्ण काम से दूर करने का एक फैसला किया गया है कि इससे फिलहाल दूर रहा जाए और जब 2024 का इलेक्शन हो जाए तभी हम इसको आगे करें, जब सरकार हमारी पुनः आ जाए। ये उनके दिमागों में है, ऐसा माना जा रहा है। तो अब देखना है कि इसकी क्या प्रतिक्रिया समाज पर होती है, क्योंकि बिहार में जातिवार जनगणना का कार्यक्रम चालू है। तो दोस्तों, आज हम इसी मुद्दे पर आपके सामने एक नई बात, एक नई, नई सूचना और उसका एक विश्लेषण पेश करने का हमारा, हमारा प्रयास था। आशा है आपको ये कार्यक्रम पसंद आएगा, इस पर चर्चा होगी, बहस होगी। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।